स्वागत है सभी का NS Learning YouTube channel पर। आज mathematics के टॉपिक Percentage को मैं लेकर के आई हूँ, जो कि आपके मैथ्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और साथ ही साथ ये आपको ratio & proportion में, इसके अलावा सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट में और डीआई आप मान सकते हैं, डेटा इंटरप्रिटेशन इत्यादि चैप्टर्स में भी देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो आप ये मान के चल सकते हैं कि यहाँ पे कम से कम चार से पाँच क्वेश्चन तो बनेंगे ही। तो ये क्वेश्चन तो आपको जो है, ये जो Percentage है, इसके जितने भी क्वेश्चंस हैं इनको तो आपको स्किप करने ही नहीं है, अच्छे से देख करके जाने हैं। तो आज हम पढ़ रहे हैं Percentage, इसके इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हम देखेंगे, क्वेश्चंस हम देखेंगे और इससे संबंधित यदि आपको कोई भी क्वेरी होती है, कोई डाउट है क्वेश्चन सॉल्व करते समय, तो आप इस टेलीग्राम ग्रुप पर जा सकते हैं और वहां पर अपना क्वेश्चन सेंड करें, आपको इसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। साथ ही बता दूं आपको, ratio & proportion वाला टॉपिक हम कंप्लीट कर चुके हैं, बहुत अच्छे से डिटेल में हमने पढ़ा है, क्वेश्चन उसी से रिलेटेड आने वाले हैं। और आज है हमारी ये क्लास नंबर फोर्थ। तो पेश है आप सभी के लिए दो पंक्तियां। मंजिल यूं ही नहीं मिलती राही को, जुनून सा दिल में जगाना पड़ता है। अरे मंजिल यूं ही नहीं मिलती राही को, जुनून सा दिल में जगाना पड़ता है। पूछा चिड़िया से कि घोंसला कैसे बनता है, पूछा चिड़िया से कि घोंसला कैसे बनता है, वो बोली कि तिनका तिनका उठाना पड़ता है। प्रतिशत, प्रतिशत यानी कि प्रत्येक सौ पर अगर हम किसी भी चीज़, किसी भी बात की गणना करेंगे तो आधार क्या मानेंगे, सौ। क्या आधार रहेगा हमारा, सौ मान करके चलेंगे कि टोटल वैल्यू कितनी है, सौ है। ठीक है, तो जैसे कि आपको कोई बोलता है कि दस परसेंट ऑफ फिफ्टी, ओके, दस परसेंट ऑफ फिफ्टी, तो आप क्या करेंगे, दस परसेंट कैसे निकालेंगे भाई, पचास इंटू दस बटे सौ कर देंगे आप, क्योंकि जो प्रतिशत का चिन्ह होता है उसके लिए हम क्या कर देते हैं, हटाने के लिए सौ से भाग दे देते हैं। और जहाँ पर ऑफ वाली वैल्यू आती है, का की बात होती है, वहाँ पे हम क्या लगा देते हैं, मल्टीप्लाई। तो पचास का दस प्रतिशत कितना हो जाता है, पाँच। ठीक है, लेकिन ये चीज़ आपको डायरेक्टली याद रखनी है, कैलकुलेट करके नहीं देखना है आप क्वेश्चंस में कि पचास का दस प्रतिशत कितना होगा। भाई आगे की एक डिजिट को हटा दो, बाकी के जो भी बचे वो क्या हो जाएगा आपका दस प्रतिशत। ठीक है, इसी तरीके से एक प्रतिशत की बात करेंगे तो हम क्या करेंगे, आगे की दो डिजिट को हटा दीजिए, बाकी के जो भी बचे हैं वो क्या हो जाएगा आपका एक प्रतिशत। ठीक है, इस तरीके से आपको देखना है यहाँ पर। अब अपन बात कर लेते हैं कि किसी एक राशि का दूसरी राशि से प्रतिशत कैसे निकालते हैं हम। ठीक है, जैसे कि आपको कोई कह दे कि थर्टी किलोग्राम का 120 किलोग्राम से प्रतिशत निकालिए, ठीक है। किसी ने आपको क्या कहा कि जो 30 किलोग्राम है वो 120 किलोग्राम का कितने प्रतिशत है, तो कैसे निकालेंगे? जिसका भी पूछा है, जो आधार वैल्यू होती है वो हमेशा किधर आएगी? आपके हर वाले भाग में। किधर किधर आएगी? हर वाले भाग में। यानी कि ये होता है हमारा न्यूमरेटर और ये होता है हमारा डिनोमिनेटर, ठीक है। तो डिनोमिनेटर में क्या लिखेंगे हम? हमारी बेसिक वैल्यू जिससे इसकी तुलना की जा रही है। तो तुलनीय जो वैल्यू है वो कितनी है? 120। और किसकी तुलना कर रहे हैं हम? 30 की तुलना कर रहे हैं 120 से। तो जिसकी तुलना हो रही है वो कौन आ जाएगा? ऊपर न्यूमरेटर में आ जाएगा। अब बात Percentage की आ रही है तो Percentage के लिए हमेशा आपको क्या करना है? मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। क्या करना है? Multiply by hundred, that is your value. और आप उसको सॉल्व करेंगे, आपकी आंसर निकालेंगे तो कितना आ जाएगा? पच्चीस परसेंट। चलिए, कोई भिन्न दी हुई है आपको, कोई भिन्न दी हुई है और उसको किस में कन्वर्ट करना है? प्रतिशत में। तो कैसे करेंगे भाई? सपोज आपकी कोई भिन्न है पाँच बटे पैंतीस, तो उसको प्रतिशत में कैसे कन्वर्ट करेंगे? मल्टीप्लाई किससे कर दीजिए? हंड्रेड से। तो क्या आंसर आ जाएगा आपका? चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत आ जाएगा, ठीक है। कैसे किया हमने? कैंसिल कर दिया भाई, ऊपर नीचे काट लिया तो हमारा आंसर आ गया। और एक बटे सात की वैल्यू आप लोगों को ये सारी वैल्यूज़ भी जो है याद रखनी पड़ेगी। अगली नेक्स्ट कड़ी में मैं आपको बताती हूँ कि किस तरीके से आपको कौन-कौन सी वैल्यू याद करनी पड़ेगी। तो भिन्न को प्रतिशत में इस तरीके से चेंज किया जाता है। अब हम देखते हैं कि यदि कोई वैल्यू प्रतिशत में दी हुई है और उसको किस में चेंज करना है, आपको भिन्न में चेंज करना है, तो कैसे करेंगे? डिवाइड बाई हंड्रेड कर दीजिए, ठीक है। क्या करना है आपको? डिवाइड बाई हंड्रेड। सपोज आपको दे रखा है ट्वेल्व परसेंट, अब आपको क्या करना है, इसको भिन्न में चेंज करना है, तो ट्वेल्व में किससे डिवाइड कर लेंगे आप? हंड्रेड से। तो वैल्यू कितनी आ जाएगी? Zero point one two. इस तरीके से ये बेसिक कंसेप्ट है, आप लोग को पता होगा। अब हम प्रतिशत का एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला देख लेते हैं जो कि बहुत ही काम आएगा आपके एग्जाम में और कई बार इसके बेस पे क्वेश्चन आते ही हैं। तो देखिए, जैसे कोई संख्या है तो उसका x प्रतिशत और y प्रतिशत में क्या हुआ है, परिवर्तन हुआ है। सपोज आप कीजिए कि x प्रतिशत वृद्धि हो गई है, ठीक है, और y प्रतिशत क्या हो गई है, कमी हो गई है। किसी संख्या की हम बात कर रहे हैं। तो यदि आपसे कोई पूछ ले कि 10 प्रतिशत की तो वृद्धि हो गई है और 5 प्रतिशत की कमी हो गई है, कोई भी संख्या है, मान लीजिए 50 संख्या है या 100 है, ठीक है। अब आपको कोई पूछेगा कि यार कुल परिवर्तन कितना हुआ, भाई एक तो ये दे दिया आपको और दूसरा ये दे दिया कि एक बार तो हो रही है वृद्धि और एक बार हो रही है कमी। अब आपको पूछा है कि नेट परिवर्तन कितना हुआ है, नेट Percentage में बताइए, तो आप कैसे बताएंगे? इसका फॉर्मूला होता है x plus y plus x y divide by hundred. अब देखिए, यदि यहाँ पर कमी हो रही है तो आपको साइन कौन सा लगाना है, माइनस का। कमी हो रही है तो साइन कौन सा लगाएंगे आप, माइनस का साइन लगा देंगे। तो इस तरीके से इस फॉर्मूले से आप सॉल्व कर सकते हैं और इसको हम अप्लाई करेंगे अपने क्वेश्चंस पर।
अब ये जो फॉर्मूला है एक केस में शॉर्ट भी हो जाता है कि क्या होगा कि एक चीज़ में क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है, और एक में क्या हो रही है, कमी हो रही है, और ये दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, तो आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल। ये दोनों क्या हो गए आपस में, कैंसिल। तो क्या होगा, जैसे कि एक में हो रहा है दस प्रतिशत की कमी और, और दूसरी चीज़ में हो रहा है दस प्रतिशत की वृद्धि, तो क्या होगा, आपस में दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो बचेगा क्या, only X Y upon hundred. और एक्स वाई में भी ये दोनों अगर सेम हो जाएंगे तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड। और जब प्लस माइनस की बात होती है तो हमेशा आंसर किस में आएगा, माइनस में ही आएगा। ये, ये बात मान के चलिएगा कि हमेशा कमी ही होगी। जैसे कि इसके ऊपर एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हम। एग्जाम्पल के तौर पे कोई आयत होता है, आयत में क्या होती है, एक तो होती है लंबाई और एक होती है चौड़ाई। सपोज लंबाई में हो रही है दस प्रतिशत की वृद्धि और चौड़ाई में हो रही है पाँच प्रतिशत की कमी, ठीक है। तो यहाँ पर फॉर्मूला वही लगेगा आपके पास, X plus Y plus X Y upon hundred. तो ये क्या बताएगा आपको, नेट Percentage में जितना परिवर्तन हुआ है, जो चेंज हुआ है, वो तो आप निकाल लेंगे। और यदि लंबाई में भी दस प्रतिशत की वृद्धि हुई है और चौड़ाई में दस प्रतिशत की कमी हुई है, तो ऐसे में आपको फॉर्मूला क्या लगाना है, only X square upon hundred का फॉर्मूला आपको अप्लाई कर देना है, क्योंकि एक्स और वाई आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल। तो इसके अलावा बाकी फॉर्मूले आपको रटने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो आपको कंसेप्ट पे ही सॉल्व हो जाएगा। कुछ इंपॉर्टेंट फ्रैक्शंस देख लेते हैं जिनकी Percentage में वैल्यू क्या होती है, ये हमें ध्यान में रखना चाहिए, जिनको आप जब क्वेश्चन बार बार ट्राई करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको याद हो जाएंगे, दिमाग में छप जाएंगे आपके कि इसकी वैल्यू क्या होती है। जैसे कि यदि आपको कोई कहे कि वन को Percentage में बताइए तो आप बताएंगे हंड्रेड परसेंट। आपको कोई कहे कि वन बाई टू को Percentage में बताइए, आप कहेंगे फिफ्टी परसेंट, क्योंकि ये आधा होता है। अब वन बाई थ्री की वैल्यू ये भी याद होगी क्योंकि ये कई बार क्वेश्चंस में आती ही रहती है। और नेक्स्ट देखते हैं वन बाई फोर की बात करते हैं, तो one by fourth, fourth part होता है ये। उसी तरीके से हंड्रेड का फोर्थ पार्ट कितना होता है, ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। ये तो सारी यहाँ तक हुई कॉमन वैल्यूज़ जो आपको याद होगी, लेकिन इसके बाद जो अब हम देखते हैं कि यहाँ से जो वन बाई सिक्स की वैल्यू होती है, वन बाई सेवन की वैल्यू, ठीक है, तो ये वैल्यूज़ क्या होती हैं, sixteen point six six percent, ठीक है। इसको आप अगर बटे में बताना चाहें टू बाई थ्री Percentage इसका वैल्यू होता है, किसका, वन बाई सिक्स का। अब जिनको ये वैल्यू डायरेक्टली मालूम है वो क्वेश्चन को फटाफट से सॉल्व कर जाएंगे, और जिनको नहीं मालूम है वो लोग इसको सॉल्व करते ही रहेंगे कि भाई वन बाई सिक्स का Percentage वैल्यू क्या होता है, या फिर उनके पास आ गया सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स तो वो ये सोचते रहेंगे कि इसको हम फ्रैक्शन में कैसे बदलें। तो वहाँ पे उनका जो टाइम है ख़त्म हो जाएगा, जिस क्वेश्चन को करने में वो एक से दो मिनट, दो से तीन मिनट लगा रहे हैं, वो ही क्वेश्चन आपका दस सेकंड में सॉल्व हो सकता था। तो इसके लिए आपको स्मार्ट वर्क करना ही पड़ेगा। ये चीज़ें आप लोग ध्यान में रखिए कि वन बाई सिक्स की वैल्यू कितनी होती है, sixteen point six six, okay. और वन बाई सेवन की वैल्यू कितनी होगी, फोर्टीन पॉइंट टू एट। याद भी रख सकते हैं आप, क्योंकि सेवन की जो डबल होता है वो कितना होता है, फोर्टीन, और फोर्टीन का डबल कितना होता है, ट्वेंटी एट, ठीक है। और इसी को आप अगर इस तरीके से क्वेश्चन में आ जाए कि चौदह सही दो बटे seven, fourteen complete two by seven, तो ये भी किसके बराबर होता है, वन बाई सेवन के ही इक्वल होता है। इसी तरीके से आप वन बाई सेवन से टू बाई सेवन भी निकाल सकते हैं। भाई इस वैल्यू को जस्ट लगभग डबल कर दीजिए, तो फोर्टीन का डबल कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एट, और ट्वेंटी एट का होता है फिफ्टी सिक्स, लेकिन इसका आंसर लगभग कितना होगा, फिफ्टी सेवन, क्योंकि इसके आगे और भी यहाँ पर वैल्यूज़ आती हैं, ठीक है। इसी तरीके से वन बाई एट की वैल्यूज़ आप बहुत ईजी वे में निकाल सकते हैं। किस तरीके से कि ये वन बाई फोर का आधा है, क्या है, वन बाई फोर का आधा है। चूंकि ये वन बाई फोर का आधा है तो यहाँ पे वैल्यू जो ट्वेंटी फाइव परसेंट है वो भी क्या हो जाएगी, आधी हो जाएगी। तो ट्वेंटी फाइव परसेंट का हाफ कितना होगा, वो होगा twelve point five percent. Similarly अब जैसे वन बाई नाइन है और वन बाई इलेवन है, इसके ऊपर बहुत सारे कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, इंपॉर्टेंट है ये, याद रख लीजिएगा। वन बाई नाइन इसकी वैल्यू कितनी होती है, इलेवन वन बाई नाइन, ठीक है, किसमें होगी ये, Percentage में। इसी तरीके से अगर आपसे वन बाई इलेवन की वैल्यू पूछ ली जाए क्वेश्चन के थ्रू तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, नाइन पॉइंट ज़ीरो नाइन, या फिर अगर आप इसको फ्रैक्शन में देखें तो nine one upon eleven percentage इसकी वैल्यू होगी। तो आप लोग इन वैल्यूज़ को नोट भी कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये सारी वैल्यूज़ आपको पता होनी चाहिए, Percentage में काफ़ी काम आएगी आपके हर चीज़ में। जैसे कि आप जैसे सिंपल इंटरेस्ट पढ़ रहे हैं उसमें बहुत काम आने वाली है, Percentage में बहुत ज़्यादा काम आती है। तो वन बाई नाइन की वैल्यू ये होती है और वन बाई इलेवन की वैल्यू ये होती है। चल चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसी में और कुछ। तो अभी हमने जो लास्ट फ्रैक्शन वैल्यूज़ से Percentage में कन्वर्ट करके देखा वो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट थे ही, उसके साथ ही साथ आप लोग ये भी याद रख सकते हैं वन बाई ट्वेल्व की वैल्यू कितनी होती है, eight point three three percent. One by thirteen की वैल्यू होती है सेवन पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट। देखिए वन बाई ट्वेल्व को कैसे याद रख सकते हैं आप, जो वन बाई सिक्स की वैल्यू होती है सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स, उसकी क्या हो जाएगी, ये हाफ हो जाएगी। सिक्सटीन का जस्ट हाफ कितना होता है एट, और पॉइंट सिक्स सिक्स का हाफ कितना हो जाएगा पॉइंट थ्री थ्री। इस तरीके से आप इसको रिमेंबर कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं वन बाई थर्टीन की, इसको कैसे याद करें। भाई यार आप देखिए थ्री का जो पूरक संख्या होती है वो कितनी होती है, सेवन होती है, ठीक है।
थ्री को टेन बनाने के लिए हम क्या ऐड करेंगे, सेवन ऐड करेंगे ना, तो इसको सेवन से याद रखिए। इसी तरीके से थर्टीन का स्क्वायर कितना होता है, वन सिक्सटी नाइन, तो सिक्सटी नाइन जो है यहाँ पे पॉइंट के बाद में आ जाएगा। थोड़ा सा याद करने के लिए आप रिलेट कर लीजिए। अब देखिए वन बाई फोर्टीन की बात करते हैं, भाई किसका आधा होता है, वन बाई सेवन का आधा होता है, ठीक है। तो वन बाई सेवन की वैल्यू हम ऑलरेडी देख चुके हैं फोर्टीन पॉइंट टू एट परसेंट। तो यहाँ पर वन बाई फोर्टीन क्या होगा, फोर्टीन पॉइंट टू एट का हाफ हो जाएगा। तो फोर्टीन का हाफ सेवन, ट्वेंटी एट का हाफ फोर्टीन, तो ये इसकी वैल्यू हो गई। याद रखने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। अब देखिए वन बाई फिफ्टीन की बात कर लेते हैं हम लोग। देखिए वन बाई फिफ्टीन की वैल्यू कितनी होगी, सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट। अब देखिए फाइव और वन को अगर आप ऐड करते हैं तो कितना आता है, सिक्स आता है ना। तो ऐसे याद कर लीजिए कि six point six six percent इसका आंसर होगा Percentage में। और इसी को हम क्या लिख सकते हैं, six two by three percentage, इस तरीके से भी लिखा जा सकता है। बात कर लेते हैं वन बाई सिक्सटीन की। Again very simple, one by eight का हाफ कर दीजिए। अरे वन बाई एट की वैल्यू कितनी होती है, twelve point five percent. One by eight की वैल्यू कितनी होती है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। तो वन बाई सिक्सटीन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इसकी हाफ, तो साढ़े बारह का आधा कितना हो जाएगा, सवा छः, यानी कि सिक्स पॉइंट टू फाइव परसेंट। तो बहुत सारे लोग वन बाई फिफ्टीन की वैल्यू में और वन बाई सिक्सटीन की जो Percentage वैल्यू होती है इसमें कभी-कभी कंफ्यूज हो जाते हैं। ये कंफ्यूज होने की ज़रूरत ही नहीं है आपको, याद रखिएगा इसको। अब देखिए वन बाई सिक्सटीन की बात कर लेते हैं। वन बाई सिक्सटीन की वैल्यू कितनी होगी, फाइव पॉइंट एट एट। अब देखिए वन बाई सेवनटीन की बात करेंगे, वन बाई एटीन की और वन बाई नाइनटीन की, इन तीनों की जो वैल्यू होती है ना वो फाइव के अप्रॉक्स होती है। क्या होती है, फाइव के अप्रॉक्स इसकी वैल्यू होती है। तो देखिए ये तो जैसे एट था, सेवन और वन को ऐड करेंगे तो कितना होता है एट, तो ये फाइव पॉइंट एट एट याद रख लीजिएगा। इसी तरीके से वन बाई एटीन की बात कर लेते हैं तो ये कितना होगा, फाइव पॉइंट फाइव फाइव। यहाँ पे डबल एट है तो यहाँ पे क्या है, डबल फाइव। इसी तरीके से इसको आप क्या लिख सकते हैं, फाइव बाई नाइन भी लिख सकते हैं। <coughs> और साथ ही वन बाई एटीन जो है वो किसका हाफ है, अरे किसका हाफ है, वन बाई नाइन का, तो उसका हाफ भी कर सकते हैं आप लोग। इसी तरीके से वन बाई नाइनटीन की बात कर लेते हैं तो फाइव फाइव अपॉन नाइनटीन इसकी वैल्यू होती है। सो, एक बार आप इसको देख लीजिए फटाफट से, और इसके ऊपर बेस्ड जब आप क्वेश्चन करेंगे अलग-अलग प्रकार के तो आपको धीरे-धीरे ये सारी चीज़ें याद हो जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं अब हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ध्यान से देखिएगा किस प्रकार से इनको सॉल्व करना है। ये क्वेश्चन आप लोग पोज करके पहले खुद ट्राई कीजिए। चैलेंज है मेरा कि फिफ्टी परसेंट स्टूडेंट यहाँ पर गलती करने वाले हैं, तो इसलिए आप अपने आप को सही साबित करने के लिए पहले इस क्वेश्चन को पोज करके अपने आप से सेल्फ ट्राई कीजिए जल्दी से।
चलिए आई होप आपने ये क्वेश्चन सॉल्व कर लिया होगा। अब हम स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसको किस तरीके से करना है। देखिए छः लीटर का आपको, आपके पास एक गोल बना हुआ है, एक विलयन है, जिसमें क्या है, पाँच प्रतिशत नमक है। अब एक लीटर पानी यहाँ पे क्या हो गया है, भाप बनकर उड़ गया है। तो बचे हुए गोल में नमक का प्रतिशत कितना है? देखिए अभी जब मैं प्रतिशत निकालूंगी तो जो मेरा आंसर आएगा वो पॉइंट में आएगा। तो उसके लिए सबसे पहले मैं छः लीटर को मान लेती हूँ छः हज़ार एम एल के बराबर। मान सकते हैं बिल्कुल? ओके, आपने मान लिया। अब आपका जो नमक का Percentage है वो कितना है वो निकाल लीजिए जल्दी से। तो नमक का Percentage है फाइव परसेंट। अब डायरेक्टली आप लोग देख के बता सकते हैं कि फाइव परसेंट कितना होगा इसका, थ्री हंड्रेड एम एल। ओके, कैसे निकाला हमने कि भाई वन परसेंट सिक्सटी है तो फाइव परसेंट कितना होगा, थ्री हंड्रेड। या फिर आप ऐसे सोच सकते हैं कि टेन परसेंट कितना है इसका, सिक्स हंड्रेड, तो फाइव परसेंट आधा हो जाएगा, दैट इज़ थ्री हंड्रेड. Okay, अब देख लीजिए यहाँ पर पानी की बात कर लेते हैं हम। भाई ये एक गोल है तो गोल के अंदर क्या है, नमक भी है और पानी भी है। क्या है, नमक भी है और पानी भी है। तो नमक तो हमने निकाल लिया, अब हमें ये निकालना है कि इसके अंदर पानी कितना है। तो भाई जो बचा हुआ है वो क्या होगा, पानी होगा। तो देखिए पानी कितना बचा इसके अंदर, वो बचा छः हज़ार माइनस थ्री हंड्रेड, तो कितना हो जाएगा ये five thousand seven hundred M L. Okay, is it clear? क्योंकि नमक को जब हम हटाएंगे तभी तो प्योर पानी बचेगा। ठीक है, अब यहाँ पर जो भाप बन के उड़ जा रहा है पानी, उसकी मात्रा कितनी है? भाप बनकर जो उड़ जा रहा है उसकी मात्रा है एक लीटर। कितनी है, एक लीटर। जब एक लीटर इसमें से उड़ जाएगा तो बचा हुआ शेष पानी कितना है, आपको ये निकालना है। ठीक है, तो शेष पानी कितना होगा, पाँच हज़ार सात सौ में से एक हज़ार आप माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा, सैंतालीस सौ एम एल। चार हज़ार सात सौ एम एल पानी यहाँ पर बच गया है। ओके, अब पूछा क्या है आपसे कि नमक का प्रतिशत कितना होगा, उस गोल के अंदर नमक का प्रतिशत कितना होगा। तो प्रतिशत निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ऊपर लिखेंगे नमक की मात्रा, नीचे लिखेंगे गोल की मात्रा और मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से। तो बताइए नमक की मात्रा कितनी है यहाँ पर, भाई नमक की मात्रा है यहाँ पर तीन सौ एम एल। कितनी है, तीन सौ एम एल। अब बात हो रही है गोल में कितना प्रतिशत है। अब लोग क्या करेंगे, यहाँ पर डायरेक्ट गोल की जगह लिख देंगे पाँच हज़ार सात सौ। कितना लिखेंगे भाई, शेष पानी है चार हज़ार सात सौ, तो कितना लिखना पड़ेगा आपको यहाँ पर, चार हज़ार सात सौ। तो आपने लिख दिया चार हज़ार सात सौ। क्या आप मैं मल्टीप्लाई हंड्रेड कर दूं? नहीं, अभी यहाँ पर गोल बनाने के लिए पानी के साथ साथ किसको ऐड करना पड़ेगा, नमक को भी तो ऐड करना पड़ेगा। यहाँ पर हो जाती है मिस्टेक। तो गोल कैसे बनेगा, वाटर प्लस सॉल्ट से ही गोल बनेगा। तो वाटर तो बचा हुआ है सैंतालीस सौ एम एल और सॉल्ट बचा हुआ है थ्री हंड्रेड एम एल और टोटल सॉल्ट कितना है थ्री हंड्रेड। तो मल्टीप्लाई किससे कर देंगे हम, हंड्रेड से। किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, हंड्रेड से। तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, three hundred upon five thousand into hundred, किसके बराबर हो जाएगा, सिक्स Percentage. तो आपका आंसर होगा सिक्स परसेंट। तो यहाँ पर हमारी बेस वैल्यू थी गोल का कितना अमाउंट है वो हमने लिख दिया कि गोल जो है वो पानी से और सॉल्ट से बनेगा, दोनों की मात्राएं लिख दी। और पूछा था इसके अंदर नमक का प्रतिशत, इसीलिए हमने नमक को न्यूमरेटर में लिखा और प्रतिशत पूछा है इसलिए मल्टीप्लाई हंड्रेड कर दिया। तो आई होप इस तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे बिना मिस्टेक किए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगेन सवाल को पॉज करें, खुद सेल्फ ट्राई करें। देखिए, यदि एक भिन्न का अंश 150% बढ़ जाता है और भिन्न का हर 25% घट जाता है तो परिणामी भिन्न आठ का ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत हो जाता है। तो वास्तविक भिन्न क्या है? If the numerator of a fraction is increased by 150% and denominator of the fraction is decreased by 25%, तो रिजल्टिंग फ्रैक्शन क्या हो जाता है? 11 complete 1 by 9% of 8. So what is the actual difference? Difference नहीं, एक्चुअल फ्रैक्शन. तो सॉल्व कीजिए इसे, आप लोगों ने सॉल्व कर लिया होगा। अब हम देखते हैं इस टाइप के क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व किया जाता है। और साथ ही ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में काफ़ी देखने को मिलते हैं। ये सारे क्वेश्चन जो हैं एग्जाम में पूछे जा चुके हैं किसी न किसी एग्जाम में। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं कि जो परिणामी भिन्न है वो क्या है। ठीक है, भिन्न कितनी है, eight multiply by eleven one by nine percent. अब मुझे कोई यहाँ पे बताएगा कि जो eleven one by nine percent है यदि उसे फ्रैक्शन में लिखा जाए तो क्या होगा? तो eleven one by nine percent को हम फ्रैक्शन में क्या लिखते हैं, वन बाई नाइन। ये किसके बराबर होता है, वन बाई नाइन के। तो ये किसके बराबर हो जाएगा, एट बाई नाइन के। तो हमारी परिणामी भिन्न क्या होगी, एट बाई नाइन। तो जब भी आपको परिणामी भिन्न पता हो तो आपको सीधे सीधे वास्तविक भिन्न पता करने के लिए क्या करना है, वास्तविक भिन्न इस तरीके से पता करें कि सबसे पहले तो लिख दें अपनी परिणामी भिन्न। अब आप क्या करें कि जो चीज़ आपको अंश में कही गई है वो तो आप कर दें हर में, और जो चीज़ आपको हर के लिए बोली गई है उसे आप चेंज कर दें अंश के लिए। ठीक है, देखिए यहाँ पर 150% बढ़ गया है, तो बढ़ गया है किसमें बढ़ा है, 100 होगा पहले, और 100 से कितना हो गया, 150 बढ़ गया है, तो कितना हो जाएगा भाई यहाँ पर 250, 250 हो गया है। तो किस में हुआ है ये, अंश में, लेकिन हम परिणामी के साथ किस में लिखेंगे, हर में। किस में लिखेंगे हम लोग, हर में। तो 150 बढ़ गया है तो कितना हो गया, 250। सिमिलरली हर में कितना परसेंट घटा है, 25%। भाई पहले यदि 100 था और 25% घट गया है तो कितना बचा, 75।
ओके, तो हम यहाँ पे हर में कितना लिख देंगे इसको, 75। नाउ अब आप इसको सॉल्व करके इसका आंसर इजी वे में निकाल सकते हैं। कैंसिल कर लीजिए इसको, 25 से 3 टाइम्स, 25 से 10 टाइम। इसी तरीके से 2 से कैंसिल हो जाएगा ये 4 टाइम, 2 से कैंसिल होगा 5 टाइम, 3 वन जा 3, 3 3 जा 9, तो कितना बचा 4 अपॉन फिफ्टीन। आपका आंसर कितना आ जाएगा, 4 अपॉन फिफ्टीन। तो इस टाइप के क्वेश्चन में आपको क्या करना है, जो भिन्न परिणामी भिन्न दी हुई है उसमें अंश और हर में चेंज कर दीजिए इस प्रकार से, तो आपका आंसर आ जाएगा। अब देखिए इसी क्वेश्चन को आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, जो भी मेथड आपको अच्छा लगे आपको उसी मेथड से करना है। देखिए एक जनरल मेथड है कि सबसे पहले 150 Percentage को हम क्या लिख सकते हैं, फ्रैक्शन में क्या लिखेंगे, थ्री बाई टू। भाई किसी चीज़ का डेढ़ गुना हो गया है यानी कि थ्री बाई टू हो गया है। दैट मीन्स पहले कोई वैल्यू कितनी थी, 2, आधार वैल्यू कितनी है ये 2, अब इसमें कितना बढ़ गया है, 3 बढ़, बढ़ गया है, तो 2 से कितना हो जाएगा ये 5, 2 से कितना हो गया 5। इसको ऐसे मान लीजिए टू एक्स से कितना हो गया फाइव एक्स। इसी तरीके से दूसरी बात क्या दे रखी है कि जो हर है वो 25% को हम किस तरीके से लिखेंगे फ्रैक्शन में, वन बाई फोर। क्या लिखेंगे, वन बाई फोर, यानी कि जो आधार वैल्यू थी 4 से 1 क्या हो गई है, माइनस हो गई है, घट गई है, तो हम क्या लिख सकते हैं इसको 3, क्या लिख सकते हैं इसको आप मान लीजिए y, ठीक है। तो यहाँ पर फोर वाई से कितना हो गया है ये थ्री वाई हो गया है। यहाँ तक क्लियर है आप लोग का कि Percentage को फ्रैक्शन में सबसे पहले हमने चेंज किया, फिर 2 से ये कितना हो गया 5 हो गया, और ये 4 से कितना हो गया 3 हो गया। अब हमारी जो फाइनल फ्रैक्शन बना है वो, वो कौन सा बना है, five x upon three y. क्या बन गया है, five x upon three y हमारा फ्रैक्शन बन गया है, परिणामी fraction five x upon three y. और इसकी वैल्यू किसके बराबर गिवन है हमें, eight into one by nine, that is equals to eight by nine. जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो x बाई वाई की वैल्यू क्या आएगी, भाई यहाँ से जो x बाई वाई की वैल्यू आएगी वो कितनी हो जाएगी, eight by fifteen, because three से ये कैंसिल हो जाएगा 3 टाइम्स, तो कितना हो जाएगा x बाई वाई की वैल्यू एट बाई फिफ्टीन। अब आपको क्या करना है, जो वास्तविक भिन्न है यानी कि two x upon four y, क्या है two x upon four y, इसके अंदर इस एक्स बाई वाई की वैल्यू को क्या कर सकते हैं आप, पुट कर सकते हैं। तो क्या कर देंगे, two by four multiply by eight by fifteen. So यहाँ पर आपका आंसर कट के कितना आ जाएगा, four by fifteen. Four one जा फोर टू जा टू टू जा फोर एंड फिफ्टीन, तो आंसर कितना आ गया आपका फोर बाई फिफ्टीन। इस तरीके से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखिए कुछ स्टूडेंट्स इसमें क्या करते हैं कि जो 150 Percentage है उसको पहले तो क्या करेंगे, उसका पर्टिकुलर का 250 Percentage करके लिखेंगे, 25 को 75% करके लिखेंगे। अब ये जो 11 बाई वन बाई नाइन परसेंट है उसकी वैल्यू भी अलग से निकालेंगे कि भाई हम कैसे निकालें। पहले इसको सॉल्व करेंगे, इलेवन नाइन या नाइन्टी नाइन, फिर वन ऐड करेंगे तो कितना होगा हंड्रेड बाई नाइन, फिर इसको वापस किसी फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो डिवाइड बाई हंड्रेड करेंगे, फिर उनका आंसर निकलेगा वन बाई नाइन। अरे भाई इतना लंबा करने का वहाँ पर आपको टाइम नहीं मिलेगा, तो इसीलिए आपको ये बताया गया है कि इसकी वैल्यूज़ आप लोग याद कर लें। जो मैंने आपको पीछे बताया है वो सारी वैल्यूज़ आपको माइंड में छपी हुई होनी चाहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए बहुत ही अच्छा और इम्पोर्टेंट सवाल ये है, एक कंपनी में महिला तकनीकी कर्मचारियों का महिला गैर तकनीकी कर्मचारियों से जो अनुपात है वो कितना है, पाँच अनुपात चार। और कंपनी में क्या है, चौंसठ प्रतिशत जो है वो पुरुष हैं। कौन है यहाँ पर, पुरुष। ठीक है, तो यहाँ पे आप मान लीजिए कि सिक्सटी फोर परसेंट कौन है, मैन। जो मेल्स हैं वो कितने हैं, सिक्सटी फोर परसेंट है। तो तकनीकी विभाग में महिलाओं की जो संख्या है, तकनीकी विभाग में महिलाओं की संख्या पुरुषों की संख्या से आधी है। तो पुरुष तकनीकी कर्मचारियों का पुरुष गैर तकनीकी कर्मचारियों से अनुपात कितना है। तो सबसे पहले यहाँ पर एक जो है वो तो है टेक्निकल और दूसरे जो है नॉन टेक्निकल। तीसरी बात, कुछ महिलाएं हैं और कुछ पुरुष हैं। तो सबसे पहले कंपनी में चौंसठ प्रतिशत पुरुष हैं, तो हम ये मान के चलेंगे कि टोटल लोग कितने हैं, हंड्रेड परसेंट हैं। ओके, अब बात हो रही है यहाँ पर मेल की और फीमेल की। किसकी, मेल की और फीमेल की। तो यहाँ पर जो मेल है वो कितने हैं, सिक्सटी फोर परसेंट, और जो फीमेल है वो कितनी रह जाएगी बाकी की, थर्टी सिक्स परसेंट। ओके, क्लियर, समझ में आ गया सबको कि यार यदि सिक्सटी फोर परसेंट पुरुष हैं तो बच्चे वे कौन होंगे, महिलाएं होंगी। ठीक है, और यहाँ पे सिक्सटी फोर परसेंट पुरुष ही हैं, ये कैसे अंदाज़ा लगा, क्योंकि जनरली क्वेश्चंस में जो है पुरुषों को ही यहाँ पर मेजोरिटी दी जाती है। ठीक है, तो सिक्सटी फोर परसेंट हो गए मेल और थर्टी सिक्स परसेंट हो गई आपकी फीमेल। अब देखिए यहाँ पे फीमेल के बारे में ही कहा जा रहा है स्पेशली कि तकनीकी और गैर तकनीकी जो महिलाएं हैं वो फाइव अनुपात फोर के अनुपात में है। ठीक है, अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर किसकी, एक तो बात कर रहे हैं टेक्निकल की और दूसरी बात कर रहे हैं नॉन टेक्निकल की। ठीक है, तो टेक्निकल कितनी है, पाँच अनुपात चार में बांटा गया है इनको। किस अनुपात में बांटा गया है? पाँच अनुपात चार। देखिए पाँच और चार को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा? नौ। कितना हो जाएगा? नाइन। ठीक है, तो यदि नाइन किसके बराबर है? थर्टी सिक्स परसेंट के, तो वन किसके बराबर हो जाएगा भाई? फोर परसेंट के। ठीक है, ये याद रखिएगा। तो वन किसके बराबर हो गया? फोर परसेंट के। दैट मीन्स फाइव किसके बराबर हो जाएगा? ट्वेंटी परसेंट। तो टेक्निकल विमेन कितनी हो गई? ट्वेंटी परसेंट। और नॉन टेक्निकल कितनी हो जाएगी? जो बाकी बची है, बाकी कितनी बची है? सिक्सटीन। कितनी हो जाएगी ये? सिक्सटीन Percentage. ओके, या फिर आप डायरेक्ट फोर को फोर से भी मल्टीप्लाई करके भी सिक्सटीन निकाल सकते हैं। तो ये हो गई महिलाओं की बात। अब हम बात कर लेते हैं पुरुषों की। ठीक है, अब देखिए आगे क्या बोला गया है इसमें कि जो महिलाओं की संख्या है तकनीकी विभाग में महिलाओं की संख्या पुरुषों की संख्या से आधी है। भाई यदि महिलाएं पुरुषों की संख्या से आधी है तो पुरुष क्या हो जाएंगे? इनका दुगुना नहीं हो जाएंगे? हो जाएंगे ना। तो देखिए जो मेल हैं उसमें टेक्निकल मेल कितने हो जाएंगे? ट्वेंटी का डबल कितना हो जाएगा? फोर्टी परसेंट। इसी तरीके से बचा हुआ कितना है? सिक्सटी फोर में से ट्वेंटी फोर्टी माइनस हो जाएंगे तो कितने बचेंगे? ट्वेंटी फोर परसेंट। कौन हो जाएंगे? Non technical. I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई है कि टेक्निकल मेल कितने हैं? Forty percent, non technical male कितने हैं? ट्वेंटी फोर परसेंट, और टेक्निकल फीमेल कितनी है? Twenty percent and non technical female कितनी है? Sixteen percent. ओके, अब देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया है आपसे कि पुरुष तकनीकी कर्मचारियों का पुरुष गैर तकनीकी कर्मचारियों से अनुपात कितना है। तो तकनीकी तो कौन आ गया? फोर्टी, और गैर तकनीकी कौन हो गए? ट्वेंटी फोर। भाई सीधे सीधे क्या करना है आपको? फोर्टी और ट्वेंटी फोर का अनुपात निकाल लेना है। कैंसिल कर लीजिए इसे जल्दी से। तो किससे कैंसिल हो रहे हैं ये? एट से। एट फाइव जा और एट थ्री जा, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा? पाँच अनुपात तीन। चलिए एक बार और रिपीट कर देते हैं इसको फटाफट से कि टोटल पुरुष और महिलाएं किसी कंपनी में कितने हैं? हंड्रेड हैं। हंड्रेड में से थर्टी सिक्स कौन है? फीमेल है। कौन है? फीमेल। और सिक्सटी फोर कौन है? मेल है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गई बात। अब जो फीमेल है वो पाँच अनुपात चार में इस तरीके से है कि कुछ तो टेक्निकल है और कुछ नॉन टेक्निकल है। तो टेक्निकल वाली कितनी हो जाएगी? ट्वेंटी, और नॉन टेक्निकल वाली कितनी हो जाएगी? सिक्सटीन हो जाएगी। क्यों भाई नॉन टेक्निकल वाली सिक्सटीन कैसे हुई? क्योंकि ये पाँच अनुपात चार में बटे हुए हैं। ठीक है, समझ में आ गया, क्योंकि हम अनुपात पिछली वाली वीडियो में पढ़ चुके हैं, तो आई होप आपको यहाँ पे कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। चलिए अब सिक्सटी फोर को इस तरीके से बांटना है कि जो तकनीकी विभाग में महिलाओं की संख्या है वो पुरुषों की संख्या से आधी है। अब हम पुरुषों की संख्या क्या लें टेक्निकल में और नॉन टेक्निकल में, ताकि महिलाओं की संख्या क्या रह जाए, यहाँ पर आधी रह जाए। तो महिलाओं की संख्या अगर यहाँ पे ट्वेंटी है तो पुरुषों की संख्या टेक्निकल में कितनी हो जाएगी, फोर्टी हो जाएगी। होगी कि नहीं होगी, क्योंकि फोर्टी से क्या है, ये आधी है। ओके, तो ये हो गई फोर्टी। अब टोटल यहाँ पे सिक्सटी फोर है, तो सिक्सटी फोर में से फोर्टी यदि टेक्निकल में है तो बाकी बचे हुए ट्वेंटी फोर किस में आ जाएंगे, नॉन टेक्निकल में। अब आपको सीधे सीधे क्या पूछा गया है यहाँ पर कि तकनीकी कर्मचारियों और गैर तकनीकी कर्मचारियों में अनुपात पूछा है, वो भी स्पेशली पुरुषों में पूछा है। तो बात हमें यहाँ पर सिर्फ मेल की करनी है कि इन दोनों का अनुपात कितना होगा। तो अनुपात निकालने के लिए आपको एक कॉमन फैक्टर से कैंसिल करना है, जो कि आठ से पाँच बार जाएगा और एट से थ्री टाइम चला जाएगा, तो आपका आंसर हो जाएगा फाइव अनुपात थ्री। ओके, तो यहाँ पर कोरोना की तीसरी लहर आ चुकी है। घर पर ही रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें और बहुत सारे इनके क्वेश्चन करते रहें इन्हीं पर बेस्ड। कोई प्रॉब्लम आती है तो आप टेलीग्राम ग्रुप है ही, वहाँ पर भेज सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है सारे क्वेश्चन, ध्यान से समझिएगा, पहले आप खुद करिएगा। बहुत ही अच्छा सवाल है, इस कंसेप्ट पे बेस्ड क्वेश्चन बिल्कुल आ सकता है आपके एग्जाम में कि देखिए 2018 के अंत में एक मशीन की कीमत कितनी है, दो लाख सत्तर हज़ार रुपये। अब 2019 में इसमें 10% की क्या हो गई है, वृद्धि हो गई है, ठीक है, और 2020 में इसमें इतने प्रतिशत की क्या हो गई, कमी। तो 2020 के अंत में इसकी जो फाइनल वैल्यू है मशीन की वो कितनी है। ऐसे टाइप के क्वेश्चन में आपको क्या करना है कि सबसे पहले जो Percentage वैल्यू है उसे फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लीजिए। देखिए 10% की वृद्धि, 10% को फ्रैक्शन में लिख लीजिए जल्दी से, एक बटा दस। अब वृद्धि हुई है यानी कि जो बेस वैल्यू है हमारी 10, वो 10 से क्या हो गई है, 11 हो गई है। भाई 10 में एक की वृद्धि हुई है तभी तो 10 से क्या हो गई, वो 11 हो गई। नेक्स्ट देखिए eighteen two by eleven, eighteen complete two by eleven percent. अब पीछे जो हमने फ्रैक्शन वैल्यूज़ पढ़ी थी उसमें हमने ये देखा था कि नौ सही एक बटे ग्यारह की जो वैल्यू होती है वो एक बटे ग्यारह के बराबर होती है। अब ये जो वैल्यू आपको दिखाई दे रही है एटीन टू बाई इलेवन, ये कहीं ना कहीं इसकी क्या है, डबल है, ठीक है। नौ की डबल एटीन, वन की डबल टू, ठीक है। अब जब डबल हो रही है इसका मतलब ये वन बाई इलेवन की वैल्यू ना होकर के किसकी वैल्यू होगी, टू बाई इलेवन। तो इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू बाई इलेवन हो जाएगी। ओके, तो इस तरीके से आपको फटाफट से ये आना चाहिए कि परसेंट को फटाफट से फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना। अब देखिए जो वैल्यू 11 थी, कितनी थी, 11 थी, वो अब कितनी हो जाएगी, भाई कमी हो रही है, इस बात पे ध्यान रखना, कमी हो रही है तो 11 में से जब 2 माइनस हो जाएंगे तो कितने बचेंगे, 9 बचेंगे।
ओके, यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई है। अब ये जो सारी चीज़ें हैं इनको तो आप भूल जाइए। अब देखिए 10 से 11 हुई है और 11 से 9 हुई है, तो अब आप फाइनली क्या करेंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे और इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन उसकी जगह पे आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करने के बाद कैंसिल भी करेंगे, तो आप क्यों ना यहीं पर कैंसिल कर दें, ठीक है। तो 11 से 11 कैंसिल हो गया, यानी कि जिसकी वैल्यू 10 थी वो अब कितनी हो चुकी है, 9 हो चुकी है। जो प्राइस 2018 में कितनी थी, 10 थी, कितनी थी, 10 थी, वो अब कितनी हो चुकी है, 2020 में 9 हो चुकी है, 2020 में। तो ये आपको फाइंड आउट करना है कि मशीन की कीमत 2020 में कितनी होगी। यदि आपको दिया हुआ है 10 की वैल्यू दो लाख सत्तर हज़ार रुपये, ये दिया हुआ है ना मशीन की कीमत 2018 में, तो हम हमारे को पता है कि 10 की वैल्यू दो लाख सत्तर हज़ार रुपये के बराबर है, यानी कि एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक की वैल्यू हो जाएगी सत्ताईस हज़ार रुपये। तो 9 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यहाँ पे यूनिटरी मेथड लगाना है आपको, बस इसे 9 से मल्टीप्लाई कर देना है। तो भाई नौ सात की तिरसठ आ रहा है, भाई इकाई जो अंक आएगा जीरो जीरो के अलावा वो कितना आएगा, नौ सात तिरसठ, यानी कि इकाई का अंक 0 के बाद में 3 आना चाहिए। भाई यहाँ पर 0 के बाद में इकाई अंक 5 दिखाई दे रहा है, यहाँ पे 2 दिखाई, यहाँ पे 1 दिखा है, यानी कि कोई भी ऑप्शन यहाँ पर इसका आंसर नहीं है। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, नन ऑफ दीज। तो इसको पूरा मल्टीप्लाई करने की बजाय आप इस तरीके से डायरेक्ट ऑप्शन पे नज़र डाल करके अपना आंसर दे सकते हैं। तो कई बार हमें पूरी की पूरी कैलकुलेशन करने की कोई ज़रूरत यहाँ पर नहीं होती है, आप सिर्फ इकाई अंक पर नज़र डाल करके भी सवाल सॉल्व कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। नाउ ऑलमोस्ट हर एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन कि किसी की कीमत बढ़ गई है तो उसका कंजप्शन कितना घटाया जाए ताकि उनका जो व्यय है, उनका जो फर्स्ट जो बजट है वो सेम रहे। ठीक है, सपोज़ मैं कहीं पे सामान लेने जाती हूँ, सौ रुपये का मेरे पास कोई सामान आता है, पाँच सामान, लेकिन रेट बढ़ जाने के कारण सौ रुपये में अब वो सामान आएंगे सिर्फ चार, तो कीमत क्या हो गई है यहाँ पर, बढ़ गई है। कीमत बढ़ गई है लेकिन मेरा कंजप्शन मैंने क्या कर दिया है, कम कर दिया है। उसकी वजह से क्या होगा, कंजप्शन कम करने से जो मेरा बजट था वो सेम ही रहेगा। पहले भी मेरे पास सौ रुपये थे और अभी भी मेरे पास सौ रुपये ही हैं। तो यहाँ पर कौन सा फॉर्मूला वर्क करता है, ये वर्क करता है कि एक्सपेंडिचर जो होता है वो किसके बराबर होता है, कंजप्शन मल्टीप्लाई प्राइस। ठीक है, यानी कि जो व्यय होता है आपका, जो एक्सपेंडिचर होता है, कंजप्शन यानी खपत, ओके, मल्टीप्लाई प्राइस, जो भी किसी चीज़ की कीमत है। देखिए अब यहाँ पर क्या होगा, यदि कीमत बढ़ेगी तो खपत को कम करनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि व्यय सेम रख रहेंगे, ठीक है। व्यय को यदि आप सेम रखना चाहते हैं तो यदि एक चीज़ बढ़ रही है तो दूसरी चीज़ को क्या करनी पड़ेगी, घटानी पड़ेगी। और यदि ये कम होगी तो ये क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, ताकि ये जो वैल्यू है वो फिक्स रहे, यानी कि हमारा बजट सेम रहे। तो इस कंसेप्ट पे आधारित कई प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि चाय पत्ती इतने में आती थी, इतने किलोग्राम आती थी, अब इतने किलोग्राम कम आने लग गई है या ज़्यादा आने लग गई है, ठीक है। या फिर आप ये भी देख सकते हैं एरिया बेस्ड क्वेश्चन भी होते हैं कि भाई आयत का जो लंबाई है वो इतने Percentage बढ़ा दी गई है, ठीक है। अब इसकी चौड़ाई जो है वो कितने Percentage कम करें ताकि जो एरिया है वो क्या रह, रह जाए, कॉन्स्टेंट रह जाए। तो इस टाइप के बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चन इस पर बनते हैं। किस पर? इस पर। तो एक्सपेंडिचर इज इक्वल्स टू क्या होता है, कंजप्शन मल्टीप्लाई प्राइस। चलिए इस सवाल को सॉल्व करते हैं कि डीजल की कीमत में 25 प्रतिशत की क्या हुई है, है यहाँ पर वृद्धि हो गई है। अब 25 प्रतिशत को सबसे पहले आपका काम है कि आप इसे लिख दें फ्रैक्शन में। फ्रैक्शन में आपने लिख दिया वन बाई फोर, यानी कि फोर से कितनी हो गई है, फाइव। फोर से कितनी हो गई है, फाइव। और वृद्धि कितने की हुई है, एक की। <coughs> ध्यान से समझिएगा इसको कि एक की यदि वृद्धि हुई है तो कमी भी कितनी करनी पड़ेगी आपको, ताकि जो व्यय है वो उतना ही रहे, ठीक है। तो खपत में आपको कितनी कमी करनी पड़ेगी, तो खपत में आप कमी करेंगे, एक की कमी करेंगे, लेकिन कितने पर, चार से कितनी हो गई है, ये पाँच हो गई है, तो यहाँ पर क्या लिख देंगे आप, पाँच। आधार वैल्यू कितनी हो जाएगी अब, फाइव, पहले कितनी थी, फोर। अब जब मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे तो आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, ट्वेंटी परसेंट, क्योंकि वन बाई फाइव किसके बराबर होता है, ट्वेंटी परसेंट के। तो आपका आंसर यहाँ पे डायरेक्टली आ जाएगा ट्वेंटी परसेंट। अब बताइए इसमें कुछ सॉल्व करने की ज़रूरत है क्या आपको, ठीक है। तो जब कभी इस तरीके से दिया हुआ हो कि एक में वृद्धि करनी है तो दूसरे में कितनी कमी करें ताकि आपका व्यय सेम रहे, या फिर हम आयत की लंबाई में कितनी वृद्धि करें ताकि जो उसका एरिया है वो उतना ही रहे। इसी तरीके से बहुत सारे क्वेश्चंस आपके बनते हैं। चलिए एक क्वेश्चन इस, इसी के ऊपर एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, हम एक एग्जाम्पल के थ्रू और समझ लेते हैं। देखिए यदि आयत की लंबाई में 20% की क्या कर दी जाए, वृद्धि कर दी जाए, तो आपसे ये पूछा गया है कि चौड़ाई में कितने प्रतिशत की यहाँ पर कमी करें ताकि जो एरिया है वो क्या हो जाए, कांस्टेंट रहे, ताकि इसका जो क्षेत्रफल है, ताकि आयत का क्षेत्रफल क्या रहे, नियत रहे। तो ऐसे में आपको क्या करना है, सबसे पहले ट्वेंटी परसेंट को बदलिए फ्रैक्शन में, वन बाई फाइव। क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है, <coughs> वृद्धि हो रही है।
और कितने की वृद्धि हो रही है भाई, यहाँ पर एक की वृद्धि हो रही है, तो आपको कमी कितने की करनी पड़ेगी, एक की कमी करनी पड़ेगी। कितने पर, पाँच से कितना हो गया, ये छः हो गया है ना, तो कितने पर, छः पर। इस तरीके से आपको सवाल सॉल्व करना है और मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे तो वन बाई सिक्स की वैल्यू कितनी होती है सभी जानते हैं, sixteen point six six percent. इस तरीके से आपको यहाँ पर सॉल्व कर देना है। चलिए एक और एग्जाम्पल इसी के ऊपर बेस्ड हम जल्दी से ले लेते हैं। देखिए चाय पत्ती की जो कीमत है वो कितनी बताई जा रही है कि भाई चौदह सही दो प्रतिशत कम हो गई है। भाई जो चाय पत्ती की जो पहले जो कीमत थी उससे वो कितनी कम हो गई है, चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत कम हो गई है। ऐसे में एक्सपेंडिचर को तो रखना है कांस्टेंट, ठीक है, एक्सपेंडिचर को तो आप क्या रखेंगे, यानी कि आपका जो व्यय है वो तो उतना ही उतना ही है जितना आप पहले कर रहे थे, वो तो कांस्टेंट है। ओके, अब आपका कंजप्शन में कितने की आपको वृद्धि करनी पड़ेगी, यानी कि अब आपकी जो खपत है वो ज़्यादा हो जाएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कमी हो रही है तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली वृद्धि होगी इसको कांस्टेंट करने के लिए। तो ऐसे में क्या करना है, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि चौदह सही दो बटे सात परसेंट को आप फ्रैक्शन में लिखेंगे वन बाई सेवन। ये वैल्यू किसकी है, वन बाई सेवन की। चलिए अब हमें क्या करना है कि वन बाई सेवन, अब ध्यान से देखिएगा यहाँ पे कमी हो रही है, क्या हो रही है, कमी। तो कितने की कमी हो रही है, एक की कमी हो रही है, तो भाई वृद्धि भी कितने की करनी पड़ेगी, एक की ही वृद्धि करनी पड़ेगी। अब कितने पर, सात से एक माइनस हो गया यानी कि छः हो गया है, तो कितने पर, छः पर, तो मल्टीप्लाई क्या कर देंगे, हंड्रेड। अगेन हमारा आंसर क्या हो जाएगा, sixteen point six six percentage. I hope अब ये क्लियर है और इस मेथड से आप करेंगे तो बहुत जल्दी आपका क्वेश्चन हो जाएगा। चलिए अब जल्दी जल्दी सवालों पर नज़र डालते हैं। देखिए ए प्लस बी का ट्वेंटी परसेंट दिया हुआ है, ए प्लस बी का कितना परसेंट, ट्वेंटी परसेंट, किसके बराबर है, बी का fifty percent. Okay, if twenty percent of A plus B is equals to fifty percent of B, then what will be the value of two A minus B upon two A plus B. ठीक है, इस तरीके से आपको इसको सॉल्व करना है कि टू ए माइनस बी और टू ए प्लस बी की वैल्यू आपके पास आ जाए। उसके लिए हमें ए और बी की वैल्यू मालूम होनी चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसको जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। देखिए किस तरीके से इसको सॉल्व किया जाए। सबसे पहले इनको कैंसिल आउट कर दीजिए, हो गया है। अब टू को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, two A plus two B is equals to what, five B. अब फाइव बी के पास में टू बी इधर जाएगा तो कितना रह जाएगा, थ्री बी। ओके, और इधर है टू ए, तो ए अपॉन बी की वैल्यू कितनी आ गई है यहाँ सर, यहाँ से ए अपॉन बी की वैल्यू आ गई है थ्री अपॉन टू। ओके, तो ए की वैल्यू को थ्री मान लेंगे और बी की वैल्यू को क्या मान लेंगे हम, टू मान लेंगे। और किस में वैल्यू पुट कर देंगे, ये वैल्यू पुट करेंगे इस वाले Two A minus B upon two A plus B में वैल्यू पुट करेंगे किसकी, बी, ए और बी की। तो ए की वैल्यू कितनी है थ्री, तो थ्री टू जा कितना हो जाएगा सिक्स, माइनस बी की वैल्यू कितनी है टू, अपॉन टू ए कितना हो जाएगा अगेन सिक्स, माइनस बी कितना हो जाएगा टू। ओके, यहाँ पे प्लस है तो छः में से दो जाएंगे तो कितने बचेंगे चार, और छः और दो कितने हो जाएंगे आठ, कैंसिल किया तो कितने आ जाएंगे आपका answer one by two. Is it clear? अब यहाँ पे आप एक चीज़ और कर सकते थे, इसको फ्रैक्शन भी बना सकते थे यहाँ पे बी का भाग दे करके, तो ये क्या बन जाता two A upon B minus one. इसी तरीके से two A upon B plus one, अंश और हर में किसका भाग दे करके, बी का भाग दे करके, और डायरेक्टली ए अपॉन बी की वैल्यू भी यहाँ से पुट कर सकते थे। तो एक क्वेश्चन के कई सारे मेथड है, जो आपको अच्छा लगता है आप उसी से करिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भाई जब बात आती है वोटिंग की तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है हमारे लिए। इससे रिलेटेड क्वेश्चन कई बार एग्जाम में देखे जाते हैं कि दो व्यक्ति संसद के लिए चुनाव लड़े, उसमें विजेता उम्मीदवार ने डाले गए कुल मतों में से क्या किया, सत्तावन प्रतिशत का मत प्राप्त किए। जो विजेता था उसको कितने मत प्राप्त हुए, सत्तावन प्रतिशत। भाई तो जो हारा है उसको कितने प्राप्त हुए होंगे, उसको कितने मत प्राप्त हुए होंगे, तो क्या करेंगे हंड्रेड में से फिफ्टी सेवन को माइनस कर देंगे, तो कितना बचा फोर्टी थ्री परसेंट। अब देखिए क्या दिया हुआ है कि बयालीस हज़ार मतों से वो विजयी हुआ। भाई अगर अपन बात कर रहे हैं वोटों में अंतर की, किसकी बात कर रहे हैं, वोटों में अंतर की, तो Percentage के अकॉर्डिंग कितना अंतर हो रहा है यहाँ पे, सात और सात चौदह का अंतर हो रहा है। कितना हो रहा है, चौदह प्रतिशत का अंतर हो रहा है, किसके अकॉर्डिंग, Percentage के अकॉर्डिंग। और इसकी वैल्यू कितनी गिवन है, फोर्टी टू थाउजेंड। भाई सीधे से एक काम कर लीजिए, एक प्रतिशत की वैल्यू निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, चौदह तीन बयालीस, फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू, एंड वन परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई आपकी थ्री थाउजेंड। तो कुल मतों की संख्या पूछी है, कुल मत कितने होंगे हंड्रेड परसेंट, तो भाई हंड्रेड परसेंट की वैल्यू के लिए क्या करेंगे, दो जीरो और यहाँ पर लगा देंगे, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर। तो इसी तरीके से आप वोटिंग से रिलेटेड और भी क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिएगा तीन चार, ताकि कंसेप्ट क्लियर हो जाए और ऐसा क्वेश्चन आने की संभावनाएं भी एग्जाम में बहुत ज़्यादा होती है। एक पैटर्न देख लेते हैं हम इनके ऊपर इस टाइप से कि एक कक्षा में कितने विद्यार्थी हैं, बायोलॉजी के जो विद्यार्थी हैं वो तो हैं बहत्तर प्रतिशत, ओके, और अंग्रेजी के कितने विद्यार्थी हैं, इंग्लिश के विद्यार्थी हैं यहाँ पर चौवालीस परसेंट। ये पूरे के पूरे घोले की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है, इसकी बात हो रही है बहत्तर परसेंट, ठीक है, और जो चौवालीस परसेंट है वो पूरे सारे के सारे ये वाले हैं। क्लियर। अब चलिए नेक्स्ट क्या बोल रहा है ये कि यदि चालीस विद्यार्थी दोनों विषय का चयन करते हैं, अब यहाँ पे जो ये कॉमन आ रहा है वो कौन है, चालीस विद्यार्थी हैं। कौन है, चालीस विद्यार्थी हैं, लेकिन ये जो वैल्यू है ये ओरिजिनल है और ये जो वैल्यू है Percentage में है। तो सबसे पहले हम एक काम कर लेते हैं कि ये जो यहाँ पे बीच वाली वैल्यू है उसको Percentage में निकाल लेते हैं। किस तरीके से निकालेंगे आइए देखते हैं। देखिए सेवेंटी टू प्रतिशत और फोर्टी फोर प्रतिशत में से हम क्या माइनस कर देंगे हंड्रेड, क्योंकि टोटल कितने स्टूडेंट होंगे भाई यहाँ पे हंड्रेड ही होंगे, ठीक है। तो जो भी एक्स्ट्रा आएगा वो क्या आ जाएगा, कॉमन वाला आ जाएगा। तो यहाँ से वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन सिक्सटीन ये हो गए और हंड्रेड ये हो गए, ओके।
तो 116 में से 100 माइनस हो जाएंगे तो कितने बचेंगे, 16%। तो आपका आंसर यहाँ पे कितना आएगा भाई, जो कॉमन लोग हैं जो दोनों विषय का चयन करते हैं ऐसे लोग कितने हैं यहाँ पर, 16% है। तो आप इसे कितना मान सकते हैं, 40 विद्यार्थी को किसके बराबर मान सकते हैं, ऑब्वियसली 40 विद्यार्थी को आप 16% के बराबर मान सकते हैं। तो उस कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं भाई, कुल तो 100 ही होंगे। तो यदि 16% चालीस, चालीस के बराबर हैं तो 100% किसके बराबर हो जाएंगे, तो सॉल्व कर लीजिए, चालीस बटा सोलह इंटू सौ। ओके, चार से चार बार, चार से चार से पच्चीस बार, तो आंसर कितने हो जाएंगे आपके 250। तो इस तरीके के जो वेन डायग्राम वाले क्वेश्चन होते हैं उसके अंदर ये वाला जो पार्ट होता है वो किसका आ जाएगा, ओनली बी का, यानी कि ओनली बायोलॉजी का। और ये वाला जो पार्ट होगा वो ओनली किसका हो जाएगा, इंग्लिश का हो जाएगा। और ये इन दोनों का क्या होगा, कॉमन पार्ट होगा। और अगर ओनली वर्ड नहीं आए तो ये पूरा का पूरा जो सर्कल है वो पर्टिकुलर, जैसे बायोलॉजी दिया हुआ है तो बायोलॉजी का हो जाएगा, और ये जो पर्टिकुलर सर्कल है वो किसका हो जाएगा, इंग्लिश का हो जाएगा। तो यहाँ पर ओनली की बात हुई नहीं थी तो हमने डायरेक्ट कर लिया क्वेश्चन को सॉल्व। चलिए आगे चलते हैं। ये क्वेश्चन रहेगा आपके लिए होमवर्क। इस टाइप का क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं कि भाई 10% की वृद्धि अंश में हुई है, 12% की कमी हर में हुई है, तो इसकी वैल्यू कितनी होगी। तो देखिए पंद्रह बटे चौंसठ में आपको करना क्या है, सीधे से अंश में 10% की वृद्धि हो रही है तो इधर हर में कर दो, 110 लिख दीजिए, ठीक है। और जो 12% की कमी हर में हो रही है वो अंश में कर दीजिए, तो कितना हो जाएगा 88। सॉल्व कर लेंगे आप इसको 11 के टेबल से कट करके, तो आपका आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। वेरी सिंपल क्वेश्चन, 320 के 10% में कितनी संख्या जोड़ी जाए कि योग कितना हो जाए, 230 का 30% हो जाए। भाई what number should be added to 10% of 320। सबसे पहले 320 का 10% कितना होगा, सीधे सीधे पता है 32 होता है। So that the number becomes 30% of 30% of 230। अब 32 में हम क्या जोड़ें भाई, हमने मान लिया एक्स जोड़ रहे हैं हम, ठीक है। तो अब 30% कितना होगा इसका, तेईस तिया उनसत्तर, ठीक है, कितना हो गया 69। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 69 में से 32 माइनस करेंगे तो 37 आपका आंसर हो जाएगा। अगेन वेरी सिंपल क्वेश्चन, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन भी ब-, कई बार बन जाते हैं, कुछ इजी क्वेश्चंस भी आते ही हैं एग्जाम में कि भाई 1000 का 25% कितना होगा, बिना पेन उठाए आपको सॉल्व कर लेना है। भाई 25% कितना होगा, 250 होगा। 1% कितना होगा इसका, 2.5 हो जाएगा। अब फिर इसका भी 1% कितना हो जाएगा, 0.025 इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
दिया हुआ है कि ए सी से पचास प्रतिशत बड़ा है और बी सी से कितना है, ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो ए बी से कितना बड़ा होगा। अगेन सिंपल क्वेश्चन, बस बेसिक क्लियर करने के लिए आप ये क्वेश्चंस कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे दोनों में जो कंपैरिजन हो रहा है वो सी से हो रहा है, ध्यान दीजिएगा। तो हम सबसे पहले क्या कर लेते हैं, सी को मान लेते हैं, कुछ भी मान लीजिए आप सी को, ठीक है, दस भी मान सकते हैं, बीस भी मान सकते हैं और सौ भी मान सकते हैं अपने सहूलियत के अकॉर्डिंग, ठीक है। अब हमने मान लिया सी कितना है हंड्रेड, तो ए इससे कितना बड़ा है, फिफ्टी परसेंट बड़ा है, तो भाई इसमें फिफ्टी जोड़ लीजिए वन फिफ्टी, और बी कितना बड़ा है इससे ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो सौ में कितना जोड़ लेंगे एक सौ पच्चीस। लो आ गया, इनको कैंसिल कर लीजिए फटाफट से, इनका रेशियो आ जाएगा। तो पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और पच्चीस छक्की एक सौ पचास हो जाएंगे, ये पाँच बार और ये चार बार चला जाएगा पच्चीस, ये रेशो आ गया। पूछा क्या है कि ए बी से कितने प्रतिशत बड़ा होगा। भाई ए जो है वो बी से कितना प्रतिशत बड़ा है, दिख ही रहा है कि ए बी से एक बड़ा है ना, और किसके बेस से पूछा है, ध्यान रखिएगा बेस यहाँ पे ध्यान रखना है आपको, बी से कितने प्रतिशत है, किससे, बी से, तो यहाँ पे नीचे कौन आएगा, फाइव, न कि सिक्स, गलती से भी सिक्स मत लिख देना आप लोग, ठीक है। तो one by five multiply hundred करेंगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी, वन बाई फाइव बराबर होता है ट्वेंटी Percentage के। तो आपको मल्टीप्लाई वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट आपको वैल्यू पता होनी चाहिए। Now I will say nice question. देखिए, a student gets twenty percent marks in an examination and has to fail by ten marks. Another student got forty five percent marks in the same examination and got five percent marks more than the passing marks. Then what was the maximum marks passing marks in the examination? देखिए यहाँ पर हिंदी में पूछा गया है परीक्षा में अधिकतम अंक क्या थे, तो आपको यहाँ पर मैक्सिमम मार्क्स ही बताने हैं, don't confuse here, okay. Maximum marks की यहाँ पर बात हो रही है। तो देखिए सबसे पहले आप मान सकते हैं कि मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, एक्स मान लीजिए यहाँ पर, तो थोड़ा इजी हो जाएगा क्वेश्चन, थोड़ा जल्दी हो जाएगा, ठीक है। देखिए एक परीक्षा में एक छात्र को बीस प्रतिशत अंक प्राप्त होते हैं, भाई किसके प्रतिशत हुए, एक्स का बीस प्रतिशत, ठीक है। आगे देखिए, अब यहाँ पर इस तरीके से क्यों लेना पड़ रहा है, क्योंकि यहाँ पे ओनली प्रतिशत में बात नहीं हो रही है, साथ में नॉर्मल अंक भी दिए हुए हैं, और वह दस अंकों से असफल हो जाता है। अब बताइए यदि इसको दस अंक और मिल जाते तो क्या ये पासिंग मार्क्स नहीं ले आता? ओके, तो दस मार्क्स इसको और चाहिए थे, इसलिए हमने इसमें दस ऐड कर दिए, तो ये क्या हो गए आपके पासिंग मार्क्स हो गए हैं कि इतने तो वो लाया ही था और दस अंक और मिल जाते तो वो क्या हो जाता, पास हो जाता। आगे देखिए, उसी परीक्षा में दूसरे छात्र की बात हो रही है, पहले छात्र की बात हो चुकी है, तो दूसरे छात्र को पैंतालीस प्रतिशत अंक प्राप्त होते हैं, तो बना दीजिए एक्स का पैंतालीस प्रतिशत, फोर्टी फाइव परसेंट ऑफ एक्स, और उसे उत्तीर्णांक से पाँच प्रतिशत अंक अधिक मिलते हैं। यानी कि यदि इसके फोर्टी फाइव Percentage में से यदि फाइव परसेंट को हटा दें तो क्या ये पासिंग मार्क्स के बराबर नहीं हो जाएंगे, क्योंकि इसको फाइव परसेंट मार्क्स अधिक मिले हैं। क्या मिले हैं, अधिक मिले हैं। तो यदि हम इसके फोर्टी फाइव Percentage में से फाइव Percentage को माइनस कर दें तो ये क्या हो जाएंगे, पासिंग मार्क्स कहलाएंगे। ऑलराइट।
अब देखिए ये भी पासिंग मार्क्स हैं और ये भी पासिंग मार्क्स हैं, इसीलिए हमने इन दोनों को क्या कर दिया, आपस में बराबर कर दिया। ओके, जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। ट्वेंटी से कैंसिल हो जाएगा फाइव टाइम, तो ये कितना रह गया, x by five plus ten is equals to, इसी तरीके से हम जब फाइव से कैंसिल करेंगे तो फाइव नाइन जा और फाइव से कैंसिल करेंगे तो ट्वेंटी आ जाएंगे। अगेन पाँच एकम पाँच और पाँच से कितनी बार, बीस बार। तो यहाँ पर जो आंसर होगा आपका नौ में से क्या माइनस हो जाएगा, एक्स माइनस हो जाएगा, तो बचेंगे एट एक्स। ठीक है, नाउ आपको क्या करना है, फोर से कैंसिल कर सकते हैं आप लोग अगेन, तो कैंसिल कर लेते हैं इसे जल्दी से, चार दूनी आठ और चारों पंजे बीस। ठीक है, अब देखिए ये दो बटे पाँच एक्स है, क्या है, दो बटे पाँच एक्स, एक्स बाई फाइव इधर आएगा, वन एक्स बाई फाइव इधर आएगा तो कितना रह जाएगा, ओनली एक्स बाई फाइव, और इसकी वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, टेन के, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी, फिफ्टी। क्लियर, तो मैक्सिमम मार्क्स कितने हो जाएंगे यहाँ पर, फिफ्टी हो जाएंगे। और यदि आपसे पूछ लेते कि पासिंग मार्क्स कितने होंगे, उत्तीर्ण अंक कितने होंगे, तो आपको क्या करना है फटाफट से कि पहले तो बीस परसेंट निकाल देना है। ठीक है, बीस परसेंट कितना हो जाएगा इसका, पाँच पाँच दस हो जाएगा। ठीक है, और दस अंक और जोड़ देंगे तो ट्वेंटी इसके क्या हो जाएंगे, पासिंग मार्क्स हो जाएंगे। Thanks for watching this video. जुड़े रहिए NS Learning के साथ, अपने सवाल सॉल्व करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए और मैथ्स को अपनी मजबूत करते रहिए।